हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? अच्छे हो ना? आशा रखती हूँ सब अच्छे होंगे। अभी हिंदी का जो एफ ए वन का जो हमारा कोर्स है वो पूरा हो गया है। हम्म, उसका रिटर्न वर्क भी शायद आप लोगों ने सबने कर लिया है। तो आज से हम हिंदी का रिवीजन स्टार्ट करेंगे। आपको पता है स्टूडेंट कि हमेशा हम पेपर स्टाइल के हिसाब से ही रिवीजन करते हैं, तो आज भी हम उसी हिसाब से ही रिवीजन करेंगे। यहाँ पर आपको MCQ मैं आज एक्सप्लेन करूँगी आंसर के साथ, और फिर इसकी पीडीएफ आपको भेजूँगी, जो सारे एमसीक्यूज आपको हिंदी की बुक में रिवीजन में लिखने हैं। स्टूडेंट्स, आपको पता है कि यही हमारी स्कूल की सिस्टम है कि हमें पूरा रिवीजन बुक में लिखना है। तो आज आपको मैं गद्य विभाग में जो फर्स्ट है MCQ उसका रिवीजन कराऊंगी। यहाँ पर आपको चैप्टर टू एंड फोर के एमसीक्यूज दिए गए हैं। बूढ़ी काकी में कौन सी चेष्टा शेष बची थी? तो इसका आंसर आएगा स्वाद की। अपने कष्टों की ओर ध्यान आकर्षित करने का बूढ़ी काकी के पास क्या उपाय था? तो रोना। बुद्धिराम बूढ़ी काकी का क्या था? तो भतीजा। लड़कों का बूढ़ों से स्वाभाविक डैश होता है, तो उसका आंसर आएगा विद्वेष। बूढ़ी काकी के संताप और डैश पर कोई ध्यान नहीं देता था, तो इसका आंसर आएगा आर्तनाद। डैश ने काकी और लाडली में सहानुभूति का आरोपण कर दिया था, तो उसका आंसर आएगा स्वार्थानुकूलता। बुद्धिराम और रूपा दोनों ही बूढ़ी काकी को उनकी डैश के लिए दंड देने का निश्चय कर चुके थे, तो इसका आंसर आएगा निर्लजता। हम्म? थोड़ी सी डैश ने काकी की क्षुधा को और उत्तेजित कर दिया था। हम्म? थोड़ी सी डैश ने काकी की क्षुधा को और उत्तेजित कर दिया था, तो उसका आंसर है पूड़ियों ने। बूढ़ी काकी कैसे रोती थी? तो गला फाड़ फाड़ कर। बुद्धिराम के घर किस उत्सव में पूड़ियाँ बन रही थी? तो लड़के मुखराम के तिलक का उत्सव था।
बुढ़ी काकी को कहाँ पर बैठा देखकर कृपा क्रोधित हो गई? तो कड़ाह के पास। किस खुशी में लाडली को नींद नहीं आ रही थी? तो काकी को पुड़िया देने की खुशी में। उत्सव के दिन बूढ़ी काकी किसके डर से नहीं रो रही थी? तो शुभ प्रसंग पर अपशकुन के डर से। बुढ़ापे में बूढ़ी काकी की समस्त इंद्रियों का इंद्रियों का केंद्र कौन सी इंद्रिय थी? तो आंसर होगा स्वादेंद्रिय। अभी फोर्थ चैप्टर का है, एक प्रश्न चार उत्तर पाठ के लेखक कौन है? तो इसका आंसर होगा श्री प्रकाश। नेक्स्ट है, ईसाई पादरी के अनुसार, ईसाई पादरी के अनुसार, तो इसका आंसर होगा यहाँ पर सेंटेंस पूरा करना है, तो इसका जवाब होगा हम लोग अपने काम में गर्व नहीं लेते। वृद्ध सरकारी कर्मचारी के अनुसार हम लोग अपनी जिम्मेदारी नहीं समझते, ये इसका आंसर होगा। विदेशी महिला ने देश की अवनति का कारण बताया। क्या कारण बताया विदेशी महिला ने? तो हमारे आलस्य को। आंसर होगा हमारे आलस्य को। अभी 19 नंबर है, वृद्धा स्त्री के अनुसार क्या है? वृद्धा स्त्री ने हमें, वृद्धा स्त्री के अनुसार क्या हुआ है? तो भारत में लोग एक दूसरों को आगे नहीं बढ़ाते। हम्म, इसका आंसर होगा वृद्धा स्त्री के अनुसार का आंसर होगा भारत में लोग दूसरों को आगे नहीं बढ़ाते। प्रत्येक नागरिक को पूर्णतः लगन एवं निष्ठा के साथ कार्य करना चाहिए, तो इसका आंसर होगा ईमानदारी। वृद्ध ईसाई पादरी ने कहा, क्या कहा वृद्ध ईसाई पादरी ने? तो तुम लोग अपने काम में गर्व नहीं लेते। भगवान की मूर्ति की स्थापना करने के बाद इसका आंसर क्या होगा? तो उनके कहे अनुसार चलना चाहिए। लेखक को किस बात की खपत है? तो उसका आंसर है देश की अवनति के कारण जानने की। कुटुंब व्यवस्था किस प्रकार नष्ट हो गई?
तो इसका आंसर होगा गुणी बड़े बूढ़ों द्वारा अपना ज्ञान ज्ञान अपने पुत्रों को न देने के। हम्म, कुटुंब व्यवस्था किस प्रकार नष्ट हो गई है? तो जो गुणी और बड़े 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 बूढ़े लोग हैं वो अपना ज्ञान अपने पुत्रों को नहीं देते हैं। हम किसकी जय जयकार करते हैं? तो इसका आंसर होगा बड़े बड़े नेताओं की। सच्चा देशभक्त कौन है? तो इसका आंसर होगा जो अपना कर्तव्य ठीक से करता है। स्टूडेंट, आपको यहाँ पे आंसर के साथ समझाया गया है। अभी आपको ये सारे MCQs बुक में revision heading revision F A one ऐसा हेडिंग डाल के लिखना है। आशा रखती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अस्तु।